Hello everyone, welcome to academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 6 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस के बारे में, वही क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में आज के शिफ्ट में पूछे गए हैं। साथ साथ ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि आप लोग को जो एग्जाम में कौन सा सब्जेक्ट जो है टफ आया है, कौन सा सब्जेक्ट ईजी आया है और मैथ्स के क्वेश्चन किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। एक बात और बता दूं, यदि आप लोग आरआरबी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो यही क्वेश्चन आप लोग आरआरबी ग्रुप डी में भी बहुत सारे शिफ्टों के रिपीट किए जाएंगे, तो आप लोग इन क्वेश्चन को जरूर एक बार देख लीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए फटाफट क्वेश्चन को करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा। और शाम को आप लोग को दोनों शिफ्ट का एनालिसिस एक साथ, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन एक साथ प्रोवाइड करवाए जाएंगे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पहला क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में पूछा गया था। ये पूछा गया था फीफा वर्ल्ड कप कहाँ होगा, कहाँ पे होगा? दोहा कतर में। ध्यान दीजिएगा, फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर होगा? दोहा कतर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था जो आप लोग एग्जाम से, मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है? मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है? राइट आंसर होगा यूएसए से। कहाँ से? यूएसए से। अगला क्वेश्चन है, शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है? शास्त्रीय, इसमें एक क्वेश्चन था, आप लोग देख लीजिएगा क्या पूछा गया था, शास्त्रीय या शास्त्रीय होगा जो असम से संबंधित है। आप लोग बता दूं हर शिफ्ट में, अभी तो दो तीन शिफ्ट आप लोग का SSC MTS का एग्जाम हो गया, उसमें हर शिफ्ट एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन जरूर आप लोग के जो नृत्य से संबंधित क्वेश्चन डाला जा रहा है। तो आप लोग हर किसी भी राज्य की को जो भी लोक नृत्य है आप लोग याद कर लीजिए, या आप लोग बोलेंगे कमेंट करेंगे तो आप लोग को सेपरेट वीडियो एक प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि कौन से लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, वीडियो चाहिएगा तो। अगला सवाल है, भूटान से रिलेटेड एक प्रश्न आया था, भूटान की राजधानी पूछा था, भूटान से कोई क्वेश्चन आया था। आप लोग यदि वीडियो एग्जाम दे के आए तो आप कमेंट के सेक्शन में जरूर बताएं कि ये भूटान से रिलेटेड कैसा प्रश्न पूछा गया था। अगला सवाल क्वेश्चन पूछा गया था, बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? एक क्वेश्चन पूछा गया था, बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? बहुत सारी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है। यदि आप लोग एग्जाम दे के आए तो अब बताइए कौन सा ऑप्शन में था, उसके अनुसार आप लोग डिफरेंस करके इसको लगा सकते हैं। वैसे आप लोग जरूर कमेंट इसका आंसर ही बता सकते हैं। जितनी भी नदियां कमेंट बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, जितने लोग भी तैयारी कर रहे हैं। और जो लोग पेपर दे के आए वो लोग बताएं कि ऑप्शन में दिया क्या था। अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था, वीर बाला दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। एक क्वेश्चन आप लोग को दिवस से संबंधित भी आ रहा है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन मैं कल से बोल रहा हूं आप लोग को वीर बाला दिवस से क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछा है, छब्बीस दिसंबर को वीर बाला दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन जरूर आप लोग के दिवस के रूप में पूछा जाएगा। अगला सवाल पूछा गया था, भारत दो भारत रत्न जो है 2019 में कितने लोगों को दिया गया था? तीन लोगों को दिया गया था। कितने लोगों को? तीन लोगों को दिया गया था। एक पद्म विभूषण से भी क्वेश्चन पूछा गया था, वो एग्जैक्ट पता नहीं था, एक्यूरेट क्या था इसलिए नहीं डाला गया है। पद्म विभूषण से संबंधित आप लोग देख लीजिएगा।
अकबर के मंत्री से एक क्वेश्चन आया था, ये भी कंफर्म नहीं है, आप लोग देख लीजिएगा क्या क्या पूछा गया था। आप लोग बता सकते राजस्व मंत्री पूछा था या और कुछ मंत्री पूछा था, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया था, नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में कौन सा मेडल जीता? आई होप सभी लोगों को पता है, गोल्ड मेडल जीता है। नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। आप लोग बताओ नीरज चोपड़ा से संबंधित एक क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा से संबंधित एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। आप लोग इनको भी, नीरज चोपड़ा को भी एक वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड है, सेपरेट वीडियो की कौन कौन से पुरस्कार जीते हैं, आप लोग उसको नहीं देखे हैं तो करंट अफेयर वाली प्लेलिस्ट है, आप लोग डायरेक्ट सर्च करके Neeraj Chopra by YES Academy search करेंगे तो आप लोग को वह वीडियो मिल जाएगी। एक क्वेश्चन पूछा गया राज्यसभा से रिलेटेड, एक, एक प्रश्न पूछा था, मनोनीत पूछा था, महिला पूछा था, ऐसे कुछ क्वेश्चन आया था। आप लोग बताइए क्या क्वेश्चन पूछा गया, ये भी कंफर्म नहीं हो पाया है। चलिए मैथ्स के कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। आप लोग बता दूं, आप लोग जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं सबसे ज़्यादा जो अंक गणित के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग का पेपर जो है ईजी आ रहा है। मैथ का पेपर जो है बहुत ही सरल आ रहा है, आप लोग ध्यान डरने की कोई जरूरत नहीं है। एक दो प्रश्न आप लोग के सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन से आ रहा है, दो से तीन प्रश्न जो है परसेंटेज से पूछे जा रहे हैं, किसे परसेंटेज यानी एसआई और सीआई समझ लीजिए, उससे भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और तीन प्रश्न आप लोगों के मेंसुरेशन क्षेत्रमिति से भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पेपर की लेवल की बात करें, आप लोग समझ सकते हैं ये जो टॉपिक है इसी से आप लोग के क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, दो तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पहला टॉपिक है परसेंटेज, जो पेपर आप लोग का ईजी आया था। सीआई और एसआई से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ईजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आ रहे हैं। एवरेज से क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन आप लोग एवरेज से पूछे जा रहे हैं, ये भी बहुत ही ईजी क्वेश्चन आ रहे हैं। और रेशियो एंड प्रोपोर्शन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये भी ईजी था। स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस और नाव और धारा, नाव और धारा से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग ध्यान दें, स्पीड डिस्टेंस में आ जाता है, वो भी कवर कवर हो जाता है। ये इजी और मॉडरेट क्वेश्चन आ रहा है स्पीड और टाइम डिस्टेंस से। मेंसुरेशन इजी क्वेश्चन आ रहे हैं और पाई चार्ट से भी क्वेश्चन आ रहा है। पाई चार्ट से आप लोग से एक से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन भी मान सकते हैं, पाई चार्ट से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जो लेवल था मॉडरेट था। और सिंप्लीफिकेशन जिसको सरलीकरण बोलते हैं आप लोग, इसका पेपर जो है मॉडरेट था, इसमें भी आप लोग से एक से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये रहे आप लोग के जो आज के एग्जाम एनालिसिस। और आप लोग को इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि आप लोग को जो लेटेस्ट वीडियो होगी शाम को वो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। पूरे जनरल नॉलेज क्वेश्चन आप लोग कवर किए जाएंगे, आने वाले शिफ्टों में आप लोगों को बहुत मदद मिलेगी और ग्रुप डी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। ठीक है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।